Everyone, welcome to the tech Yatra. My name is Nishant और आज की वीडियो में हम समझने वाले हैं कि SQL Server में GROUP BY clause क्या होता है एंड देन उसे हम कैसे यूज़ करते हैं। So let's start. SQL Server में GROUP BY clause क्या काम करता है, जो सिमिलर टाइप के रिकॉर्ड्स होते हैं या डेटा होता है उसको ग्रुप करके आपको रिटर्न कर देता है। जब भी हम GROUP BY यूज़ करते हैं तो हम उस, उसके साथ aggregate functions like count, max, mean, average इनको भी यूज़ करते हैं। ठीक है, तो जब हमने aggregate function को GROUP BY के साथ यूज़ किया तो ये कैसे काम करेगा, सबसे पहले GROUP BY clause जो सिमिलर टाइप के डेटा रिकॉर्ड्स होते हैं उनको ग्रुप कर लेगा एंड देन उसके बाद क्या काम करेगा, उस ग्रुप के ऊपर aggregate functions को अप्लाई करता है। ठीक है, तो इससे क्या होता है, हर एक ग्रुप के लिए जितने भी ग्रुप बने उसके लिए एक वैल्यू रिटर्न होगी। ठीक है, अब सबसे पहले हम क्या काम करते हैं, GROUP BY के मल्टीपल एग्जाम्पल समझेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि किसी एक टेबल में अगर हमें नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स को फिगर आउट करना है कि किसी भी एक टेबल में नंबर ऑफ रोज कितनी है, तो उसको कैसे करेंगे। तो उसके लिए एक बेसिक क्वेरी होती है, select count of star from table name. तो यहाँ पे COUNT ऑफ स्टार भी दे सकते हैं और COUNT ऑफ किसी पर्टिकुलर आईडी का, आई मीन कॉलम का नाम भी। तो देख सकते हैं ये क्या काम करेगा, उस कॉलम को वहाँ पे COUNT कर लेता है। तो देखिएगा दोनों, अ, जो क्वेरी है वो क्या रिजल्ट दे रही है, इलेवन, दोनों क्वेरी सेम ही रिजल्ट दे रही है। ठीक है, अब हम क्या काम करने वाले हैं, अब हम देखते हैं कि कंपनी के हर एक डिपार्टमेंट में कितने एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं। ठीक है, तो इसको देखते हैं ये कैसे काम करेगा। तो ये क्वेरी फिगर आउट करने के लिए मैं क्या काम करूँगा, क्योंकि यहाँ पे मेरे को चेक करना है, अ, ठीक है, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जो क्वेरी लिखी है वो मैंने लिखी है कि एम्प्लॉय टेबल में किस सिटी के कितने एम्प्लॉय हैं। ठीक है, तो मेरे को इसको किससे ग्रुप करना है, सिटी से ग्रुप करना है, क्योंकि हर एक सिटी के एम्प्लॉयज़ का मेरे को COUNT निकालना है। तो सबसे पहले सिटी, फिर COUNT ऑफ स्टार कि उस सिटी में जितने भी एम्प्लॉय होंगे उनका COUNT निकाल ले as total employ from table name, then group by, और जिस कॉलम से हमें GROUP BY करना है उस कॉलम का नेम। ठीक है, तो जिस टेबल से, आई मीन जिस कॉलम से हमें GROUP BY करना है वो aggregate function के साथ में भी आना चाहिए एंड देन वो GROUP BY के साथ में भी। ठीक है, तो यहाँ पे मेरे को किससे GROUP BY करना है, सिटी से, क्योंकि मुझे चेक करना है कि हर एक सिटी के कितने एम्प्लॉय हैं। ठीक है, तो अगर आप मैं इस क्वेरी को रन करूंगा तो देखिएगा बेंगलोर, अ, ऐसे चार एम्प्लॉय जो बेंगलोर सिटी में रहते हैं, तीन मुंबई सिटी में रहते हैं एंड देन चार ओडिशा सिटी में रहते हैं। ठीक है, अब क्या काम करते हैं, नई क्वेरी लिखते हैं और हम क्या काम करते हैं कि हर एक डिपार्टमेंट में, कंपनी के हर एक डिपार्टमेंट में, अ, कितनी सैलरी जा रही है हमारी, उसका हम सम निकाल लेते हैं। तो select department comma total salary, total salary equals to sum of salary, या यहाँ पे हम इसको ऐसे भी लिख सकते थे sum of salary as total salary from employ, and then यहाँ पे किससे GROUP BY कर रहा हूँ, डिपार्टमेंट से, क्योंकि मेरे को क्या काम कर रहा है कि कंपनी हर एक डिपार्टमेंट को कितनी सैलरी दे रही है, ठीक है, उसका सम निकालना है। तो सम किससे हुआ, डिपार्टमेंट से। तो इस क्वेरी को रन करते हैं एंड देन देखते हैं कि क्या होता है। तो अगर आप यहाँ पे देखेगा कि एक एडमिन डिपार्टमेंट है जिसको सैलरी जा रही है fifty three thousand, H R को जा रही है one lakh thirty thousand, I T को जा रही है one lakh twenty thousand and payroll को जा रही है सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। अब हम क्या काम करते हैं, हम एक क्वेरी लिखते हैं कि हर एक सिटी में हाईएस्ट सैलरी क्या है। सिटी में नहीं, मैं डिपार्टमेंट में निकालता हूँ कि डिपार्टमेंट वाइज किस डिपार्टमेंट की मैक्सिमम सैलरी क्या है। सपोज कीजिएगा एक डिपार्टमेंट में दस लोग काम कर रहे हैं, ठीक है, पर उस डिपार्टमेंट में किसी एक बंदे की तो MAX सैलरी होगी, किसी की मिन भी होगी, ठीक है। तो उसको निकालने के लिए मैं क्या काम करूँगा, डिपार्टमेंट कोमा MAX भी एक aggregate function होता है जैसे सम था, तो यहाँ पे मैंने MAX salary equals to max निकाल लिया सैलरी का और उसको ग्रुप का बाई कर दिया डिपार्टमेंट से। तो देखिएगा मैंने आपको एक चीज़ और बताई थी कि GROUP BY क्या काम करता है। सबसे पहले जो रिकॉर्ड्स होते हैं उनको ग्रुप कर लेता है। तो इसने क्या काम किया, आ, यहाँ पे एडमिन के आई मीन जो डिपार्टमेंट थे उनको सबको ग्रुप कर लिया, उसके बाद वो उस पर MAX फंक्शन को कैलकुलेट करता है, ठीक है, सैलरी को। और ध्यान दें मैंने बताया था कि जितने ग्रुप बनते हैं हर एक ग्रुप के लिए एक वैल्यू रिटर्न करेगा। तो यहाँ पे चार ग्रुप बने इसलिए इसने चार वैल्यू ही रिटर्न करी। तो एडमिन के लिए MAX सैलरी twenty seven thousand, H R के लिए सेवेंटी, I T के लिए थर्टी फाइव थाउजेंड और पेरोल के लिए थर्टी टू थाउजेंड, ठीक है। अब आगे की क्वेरी देखते हैं, ठीक है। तो हम क्या काम करते हैं, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो मैं क्या काम करता हूँ, डिपार्टमेंट और जेंडर वाइज एम्प्लॉय का काउंट निकालता हूँ कि हर एक डिपार्टमेंट में कितने मेल एम्प्लॉय काम कर रहे हैं और कितने फीमेल एम्प्लॉय काम कर रहे हैं। तो इसका मतलब मेरे को क्या काम करना है, हर एक डिपार्टमेंट में मेल और फीमेल चेक करना है। तो पहले तो मेरे को डिपार्टमेंट से ग्रुप करना पड़ेगा कि हर एक डिपार्टमेंट में कितने लोग हैं और उसमें से मेल कितने हैं और फीमेल कितने हैं। तो सेकंड मेरे को जेंडर से GROUP BY करना पड़ेगा। तो देखिएगा यहाँ मैंने सिलेक्ट किया है डिपार्टमेंट कोमा जेंडर और फिर मैंने निकाला एम्प्लॉय का काउंट और फ्रॉम टेबल नेम। देन मैंने इसको, क्योंकि दो कॉलम से GROUP BY करना है तो दोनों सिलेक्ट में भी लूंगा और दोनों GROUP BY के साथ भी, डिपार्टमेंट और जेंडर। और फिर मैंने इसको ORDER BY कर दिया कि डिपार्टमेंट से इसको असेंडिंग ऑर्डर में शॉर्ट कर दो। तो देखिएगा ये डेटा एडमिन डिपार्टमेंट में दो फीमेल है, एच बस एचआर डिपार्टमेंट में एक फीमेल है, दो मेल है, आईटी डिपार्टमेंट में दो फीमेल है, दो मेल है और पेरोल डिपार्टमेंट में एक मेल है, एक फीमेल है, ठीक है। अब क्या काम करते हैं कि सिटी वाइज, अ, किस सिटी के कितने एम्प्लॉय को टोटल सैलरी कितनी आ रही है। सपोज करो एक सिटी उड़ीसा थी, एक मुंबई थी, एक बेंगलोर थी, तो बेंगलोर वाले एम्प्लॉय को टोटल सैलरी कितनी जा रही है, उड़ीसा में टोटल सैलरी कितनी आ रही है। तो यहाँ पे मेरे को डेटा किससे ग्रुप करना पड़ेगा, सिटी से, और सैलरी का क्या निकालना पड़ेगा, सम। तो इसको एक बार चेक करते हैं। तो देखिएगा बेंगलोर में इतनी सैलरी जा रही है, मुंबई में इतनी और उड़ीसा में इतनी। तो आई थिंक आपको ये भी समझ में आया होगा, ठीक है। तो, अ, एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, जब भी आप GROUP BY clause के साथ काम करते हैं तो ध्यान दें GROUP BY क्या काम करेगा, अ, डेटा रिकॉर्ड्स को ग्रुप करके हर एक ग्रुप के लिए एक वैल्यू रिटर्न करता ही करता है। सेकंड group by clause आप किसी कॉलम पे तभी यूज़ कर सकते हैं जब उस कॉलम में डुप्लीकेट वैल्यूज़ हो, ठीक है। अदरवाइज हमें यूनिक कॉलम्स पे कभी भी उसको group by को अप्लाई करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, क्योंकि जैसे कि अगर मैं आपको टेबल का डेटा दिखा दूं एक बार, वहाँ पे क्या था, हमने सिटी पे अप्लाई किया क्योंकि मल्टीपल एम्प्लॉयज़ की सिटी सेम थी, मल्टीपल एम्प्लॉयज़ का डिपार्टमेंट सेम था, मल्टीपल एम्प्लॉयज़ का जेंडर सेम था, ठीक है। इसलिए मैं क्या काम कर पाया, इन कॉलम्स पे डेटा को ग्रुप कर पाया। आई थिंक आपको ये समझ में आया होगा। अब मैं क्या काम कर रहा हूँ, मैं चाह रहा हूँ कि मेरे को ये बता दो कि हर एक सिटी में, हर एक सिटी के कितने मेल मेंबर्स हैं, एम्प्लॉयज़ थे, कितने फीमेल एम्प्लॉय हैं, ठीक है, और उनकी सैलरी जो है, मेल की जो सैलरी है उसका सम कितना है, जो फीमेल की सैलरी है उसका सम कितना है। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे मैं काउंट भी निकाल रहा हूँ क्योंकि मैं बात कर रहा हूँ कि हर एक सिटी के कितने मेल और कितने फीमेल लोग थे, तो यहाँ पे काउंट की बात कर ली। और फिर मैं सैलरी की सम की भी बात कर रहा हूँ कि जो मेल थे उनको मैंने टोटल कितनी सैलरी दी और जो फीमेल थे उनको कितनी सैलरी दी। तो मैं यहाँ पे डेटा दो कॉलम से GROUP BY कर रहा हूँ, सिटी से और जेंडर से, और मैं यहाँ पे काउंट और सम दोनों एक साथ अप्लाई कर रहा हूँ। तो देखिएगा यहाँ पे क्या हुआ, बेंगलोर सिटी में एक फीमेल था, एक फीमेल थी जिसकी जिसको टोटल सैलरी तीस हज़ार गई। मुंबई सिटी में दो फीमेल है जिसकी सैलरी फिफ्टी फोर थाउजेंड गई दोनों को मिला के। उड़ीसा में तीन फीमेल थी जिनकी सैलरी एट्टी सिक्स थाउजेंड गई। बेंगलोर में तीन मेल थे जिनकी salary one lakh thirty seven thousand गई। मुंबई सिटी में एक मेल था, आई मीन मुंबई सिटी का एक मेल एम्प्लॉय था जिसकी सैलरी ट्वेंटी थाउजेंड है, और उड़ीसा सिटी का भी एक मेल एम्प्लॉय था जिसकी सैलरी थर्टी थाउजेंड है। तो आई थिंक आपको GROUP BY बिल्कुल समझ में आया होगा, ठीक है। तो अगर आपको GROUP BY clause से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप यूट्यूब पे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको वहीं पे रिप्लाई कर दूंगा। और अगर आपको ये वीडियो समझ में आई है, पसंद आई है, तो please like, share and subscribe and hit the bell icon. Thank you, let's connect in next video. Bye.